हम्म हाँ जी। हे हेलो वन, कैसे हो आप सभी लोग? I hope मेरे सारे भाई बहन बढ़िया ही होंगे। तो फाइनली July का मंथ शुरू हो चुका है और हमारी इस मंथ से यही आशा है कि भैया दो तीन महीनों से bitcoin के अंदर जो विरारापन देखने को मिल रहा है, बोले तो जो bitcoin के अंदर साइडवेज मूवमेंट देखने को मिल रहा है वो इस मंथ से दूर होता हुआ दिखे और bitcoin की रिकवरी हमें इसी मंथ से देखने को मिल जाए, यही काफी लोगों की अभी उम्मीद है। और इस उम्मीद पर वो कहते हैं ना कि फर्स्ट डे फर्स्ट शो, तो फर्स्ट July को ही bitcoin ने कमाल करके दिखाया कि bitcoin ने छोटा मोटा एक पंप दिखाया है। लगभग bitcoin sixty three thousand four hundred dollar के आसपास अभी हमें चलता हुआ देखने को मिल रहा है। देखो मैंने तो लगभग हंड्रेड परसेंट से ज्यादा का प्रॉफिट निकाल लिया है बीते कुछ ही दिनों के अंदर। इसका प्रॉफिट कार्ड मैंने अपने टेलीग्राम पर शेयर कर दिया है, तो आप एक बार जाके उसको भी देख लेना। लेकिन मेन मुद्दे की बात क्या है कि भाई साहब जिस चीज का हमें डर था ना कि bitcoin एक साइडवेज रेंज के अंदर चल रहा है, अगर सिक्सटी थाउजेंड डॉलर का सपोर्ट टूटा तो bitcoin फिर यहां से स्वाहा, यानी कि लगभग फिफ्टी टू थाउजेंड डॉलर तक देखने को मिल सकता है। तो ये जो डर बना हुआ था ना वो कहीं ना कहीं अब दूर होता हुआ हमें दिख रहा है, यानी कि bitcoin अब सिक्सटी थाउजेंड डॉलर के इस बॉटम ट्रेंड लाइन सपोर्ट से ही या फिर बॉटम सपोर्ट से ही ऊपर जाता हुआ दिख रहा है, जो कि कहीं ना कहीं एक अच्छी बात है। फिलहाल इस पड़ाव में एक छोटा सा रोड़ा मुझे देखने को मिल रहा है और वो है ये वाली ट्रेंड लाइन, जो कि मैंने आपको पिछले कुछ वीडियोस के अंदर बताई होगी, एक बार देख लेना पुराने वीडियोस को, आइडिया लग जाएगा। देखो ये पहले एक सपोर्ट ट्रेंड लाइन की तरह काम कर रही थी, अभी इसके लिए यही एक रेजिस्टेंस का काम करेगी। तो एक बार भली भांति bitcoin sixty four thousand dollar के ऊपर हमें चलता हुआ देखने को मिल जाए, यानी कि इस ट्रेंड लाइन के ऊपर हमें bitcoin देखने को मिल जाए, फिर कहीं ना कहीं हम मान लेंगे कि भैया bitcoin जो है इस रेंज बाउंड के अकॉर्डिंग अब जा रहा है लगभग सत्तर से इकहत्तर हजार डॉलर। और ये कोई बहुत शॉकिंग बात नहीं होगी। देखो इसके दो तीन रीजनिंग आपको बताता हूं। एक तो bitcoin बहुत दिनों से हमें गिरता हुआ देखने को मिल रहा है, बहुत दिन हो गए इस साइडवेज रेंज को, कहीं ना कहीं हाल्विंग भी हो चुकी है। और अब ये तीन चार फैक्टर के बाद में इनफ्लो का डेटा वापस से हमें देखने को मिल रहा है। ईटीएफ्स की मैं बात करूं, मतलब ईटीएफ्स के द्वारा bitcoin को भी कहीं ना कहीं खरीदा जा रहा है। तो ये तीन चार मुझे कारण दिख रहे हैं जिसकी वजह से मान सकते हैं कि जो भय हमें सता रहा था कि भैया सिक्सटी थाउजेंड डॉलर का सपोर्ट टूटेगा या फिर इसके बाद में bitcoin हमें पचास हजार बावन हजार देखने को मिलेगा, वो चीज हमें फिलहाल होती हुई नहीं दिख रही है, जो कि कहीं ना कहीं एक अच्छी बात है और यही चलता रहे। मेरे भाई देखो मैं अभी ट्रेड कर रहा हूं बिंगएक्स के ऊपर, आप चाहो तो इसके ऊपर अकाउंट बना लेना, काफी अच्छा एक्सचेंज मुझे लग रहा है। मैं पर्सनली बायबिट और बिंगएक्स ये दो ही एक्सचेंज यूज कर रहा हूं, क्योंकि भैया एक तो देखो इसमें इजी टू यूज सारी चीजें, मैं कोई प्रमोशन नहीं कर रहा हूं, जाके देख लेना, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो अच्छा लगे तो यूज कर लेना। फिलहाल मैं तो इसको यूज कर रहा हूं। देखो bitcoin की बात तो मैंने आपको बता दी। अब अगर इथीरियम की बात करें, वैसे मैंने संग्राम भाई को बोल दिया था, उन्होंने कवर कर दी पूरी इथीरियम की न्यूज अपडेट कि भैया इथीरियम की जो ईटीएफ है फिलहाल के लिए दो July चार July का नाम लिया जा रहा है, वो नहीं होगी, यानी कि आठ July तक जो एस वन फॉर्म है उसकी फाइनल सबमिशन होगी और फिर हम मान सकते हैं कि भैया आठ July के बाद ही कुछ ईटीएफ के द्वारा इथीरियम के अंदर पैसा आता हुआ दिखे। तो कहीं ना कहीं ये अच्छी बात है कि कम से कम एक और डेटा में मिल गई है, ऐसा तो नहीं है ना कि डिले कर दी गई है। और एसएससी ने भी कहीं ना कहीं कमेंट वगैरह कर दिया है इसके कि आठ July तक अब जितनी भी कमी है उसको दूर करके मैं फाइलिंग कर दो और फिर इसके बाद में हम देखेंगे कि भैया इसकी Trading हम आठ July से शुरू कर रहे हैं या नहीं। तो ये बात हो गई। अब यहां पर कुछ पॉजिटिव अपडेट्स की बात करें तो पहली पॉजिटिव अपडेट तो ये है कि भाई साहब देखो सोनी वेंचर्स जो कि cryptocurrency जगत से पहले से ही जुड़ा हुआ है, इसने एक अनाउंसमेंट करा है कि ये एक जापानीज काफी बड़ा एक्सचेंज है, एम्बर, अंबर जो भी है व्हाटएवर प्रोनाउंसिएशन देख लेना, तो बेसिकली इसको एक्वायर कर लिया है। जापान का एक काफी रेप्यूटेड और एक काफी जाना माना एक cryptocurrency एक्सचेंज था, तो इसको उन्होंने एक्वायर कर लिया है, जिससे कि ये पता चल रहा है कि भैया बड़े-बड़े जो कॉर्पोरेट जगत के लोग हैं या फिर बड़ी-बड़ी जो टेक कंपनियां हैं वो भी कहीं ना कहीं क्रिप्टो के अंदर धीरे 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 बड़े लेवल पे इन्वॉल्व होना शुरू हो गई है। और सोनी ने ये सिर्फ पहली बार नहीं करा है, इससे पहले भी सोनी ने लगभग साढ़े तीन मिलियन डॉलर से ज्यादा की रकम जो है वो लेयर वन ब्लॉकचेन के अंदर इन्वेस्ट करी है। तो कहीं ना कहीं ये अच्छी बात है कि भैया इतनी बड़ी जो टेक कंपनी है वो डायरेक्टली क्रिप्टो के अंदर अब इन्वॉल्व होना शुरू हो गई है, जिससे कि एक्विजिशन के बाद में पता लगेगा कि भैया किस तरीके से अब ये क्रिप्टो जगत के अंदर अपनी कंट्रीब्यूशन देंगे या फिर नए लोगों को किस तरीके से लाएंगे, ठीक है। और मेन मुद्दे की बात तो यही होती है ना कि नए लोग आएंगे, नया पैसा आएगा, तभी तो bitcoin और क्रिप्टो मार्केट बढ़ेगा। तो ये एक अच्छी खबर है। अब देखो अच्छी खबर तो मैंने दे दी, अब थोड़ी सी एक टेंशन वाली खबर भी दे देता हूं। और वो टेंशन वाली खबर क्या है कि July के अंदर बड़े-बड़े अनलॉक हमें देखने को मिलेंगे। अब देखो ये अनलॉक क्या होता है, बहुत आसान शब्दों में समझा देता हूं जो लोग नए हैं उनको। मान लो एक टोकन है, कोइन है, उसकी सप्लाई, टोटल सप्लाई जो है, यानी कि टोटल जो कोइन है वो सौ ही है। उनमें से अब जो कंपनी है या फिर जो टोकन वाले हैं वो पचास टोकन को अलग से लॉक कर देते हैं कुछ पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए। तो यानी कि सप्लाई जो पहले सौ की थी अब वो पचास हो गई, कम से कम हो गई। और फिर कुछ पर्टिकुलर टाइम पीरियड के बाद में वो जो पचास टोकन लॉक हुए होते थे उनको अनलॉक कर दिया जाता है, यानी कि कुछ तो स्टेकिंग के लिए लगे होते हैं, कुछ वैसे ही लोग होते हैं, तो वो वापस से आ जाते हैं, यानी कि सप्लाई बढ़ जाती है। तो अभी क्या होने जा रहा है, टोकन की अनलॉकिंग होने जा रही है बड़े-बड़े टोकन्स की, जिनमें से एक टोकन तो मेरे भैया बयालीस परसेंट तक सप्लाई को इंक्रीज कर सकता है। और उन तीन टोकन का मैं नाम सीधा सा आपको बता देता हूं। पहला जो टोकन है वो ए एल टी है, फिर इसको अल्ट भी बोलते हैं। दूसरा कॉइन एक्स ए आई और तीसरा जो कॉइन है वो है डब्ल्यू एल टी। भाई साहब इन टोकन्स की सप्लाई काफी बड़ी मात्रा में बढ़ने वाली है। बाकी भी है, जैसे एक July को आज ही डी वाई डी एक्स के ऊपर ध्यान रख लेना। और जो मेन बात थी वो थी एक्स ए आई की, जो कि इकहत्तर परसेंट से ज्यादा सर्कुलेटिंग सप्लाई का हिस्सा रख रहा था, वो भी अनलॉक होने वाला है। और एक ये अल्ट, ठीक है, ए एल टी बयालीस परसेंट की सप्लाई रखता था, जो कि अभी अनलॉक होने जा रहा है। तो भैया इन तीन टोकन्स का थोड़ा सा आप ध्यान रखना, बड़ी अनलॉकिंग होने वाली है। July की इसकी डेट है ए एल टी की, इसके अलावा जो ए एक्स आई है उसकी डेट बताई जा रही है नौ July, तो थोड़ा सा इनका ध्यान रखना। बाकी जो है वो दो ढाई तीन परसेंट का है, उनका इतना इफेक्ट नहीं पड़ेगा मुझे जहां तक लगता है। ए एक्स सी, ए पी, इनका इतना असर नहीं पड़ेगा, ये दो ढाई परसेंट से ज्यादा सप्लाई का नहीं है, ठीक है। तो इन तीन टोकन्स का थोड़ा सा ध्यान आप रख लेना। अब एक और बात जो कि काफी लोग पूछते रहते कि भैया ये डोज शिबा इनका क्या करे, परेशान हो गए, बहुत दिनों से होल्ड करके रखे। देखो मेरे भाई ठंडे दिमाग से, ठीक है, एक सेकंड का ब्रेक ले लो और अब ठंडे दिमाग से सोचो कि ये पहले ही अपने ऑल टाइम हाई से बहुत ज्यादा गिरे पड़े हैं, ठीक है। और हम सभी को पता है कि जब भी bitcoin एक नई रैली शुरू करता है उसके बाद में जो पैसा है वो bitcoin से निकलकर अल्ट कॉइन में आता है, अल्ट से फिर मेजर अल्ट कॉइन्स में, फिर नीचे, इस तरीके से चलते चलते क्या होता है, फिर आता है नंबर किनका, मीम कॉइन्स का। यानी कि एक बार तो नंबर आता ही है और हर बार हमें देखने को मिला है कि जब भी Shiba Inu, doge coin जैसे कॉइन अपने बॉटम के आसपास आते हैं, वहां से एक मैसिव पंप भी हमें देखने को मिलता है। मैं यहां पर इसके ऑल टाइम हाई की बात तो नहीं कहूंगा, लेकिन हाँ इतना जरूर से कहूंगा और ये यहां पर आएंगे तो एक अच्छा खासा बाइंग ऑर्डर यहां पर लगे होगा और फिर बाद में इनके अंदर वापस से जो पंप हमने पहले भी देखे वो देखने को मिलेगी। तो यहां पर शिबा और डोज से आप परेशान मत हो, बल्कि ये आ गए अपने एक्विजिशन जोन में, जहां पर बड़ी वेल शार्क इनका वेट कर ही रही थी कब तो यहां पर ये आए और कब इनको हम बाय करें। तो मुझे ऐसा लगता है कि आगे आने वाले कुछ मंथ्स के अंदर ये जो आपको लेवल्स देखने को मिल रहे हैं ये आगे देखने को नहीं मिलेंगे, यानी कि कहीं ना कहीं यहां से एक रैली शुरू हो सकती है। और July फरवरी इनमें देखा ही होगा कि भाई साहब दो दो सौ परसेंट का पंप दिखाया था इन्होंने, तो हाल्विंग से पहले ही यह हाल था। तो bitcoin की हाल्विंग हो चुकी है और अब तो इंस्टीट्यूशंस की भी इन्वॉल्वमेंट बढ़ रही है, तो कहीं ना कहीं आप मान सकते हो ओवरऑल मार्केट के अंदर जब पैसा आएगा तो वो पैसा कहीं ना कहीं इनके अंदर भी घुस सकता है। तो निराश होने की जरूरत नहीं है, कहीं ना कहीं ये एक अच्छे खासे सपोर्ट में मिल रहे हैं। तो जिन लोगों को लगता है कि भैया एक रिस्की एंट्री बनती है तो बना सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बस आज के लिए इतना ही था, बाकी वैसी कोई मार्केट की अपडेट नहीं आई। एक बार बिंगेक्स को जाके देखो मेरे भाई, क्योंकि मैं चाहता हूं कि भैया आपके द्वारा एक अच्छी खासी हमारी बिंगेक्स के ऊपर कम्युनिटी बने, जिससे कि मैं एक्सचेंज को अप्रोच करूं कि भैया देखो कम्युनिटी हमारी बड़ी हो चुकी है, आपके एक्सचेंज को यूज कर रही है, तो भैया आप कम्युनिटी का फायदा कराओ और इससे हमें एक अच्छा खासा ऑफर और एक अच्छा खासा गिव अवे भी मिल सकता है। तो ये आप ही के लिए है, बाकी देख लेना, आपकी इच्छा हो वो कर लेना। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। I hope दोस्तों आज के वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो वीडियो पसंद आया हो तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक करना है, चैनल आप ही के काम करते हो चैनल को भी सब्सक्राइब करके रख लेना है। मिलते हैं जल्दी नई अपडेट के साथ। टिल then, जय हिंद, जय भारत।